हाय फ्रेंड्स, मैं Purva, welcome back to my YouTube channel MP successors. और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे मध्य प्रदेश की प्रमुख संस्थाएँ एवं अनुसंधान केंद्र पार्ट टू। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने वन से ट्वेंटी तक जो क्वेश्चन थे मध्य प्रदेश की प्रमुख संस्थाएँ एवं अनुसंधान केंद्र के, जिससे आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर में क्वेश्चन आए थे, तो उनको आप लोग वीडियो को देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में भी आपको मिल जाएंगी। और यहाँ पर अब हम बात करेंगे इक्कीस नंबर क्वेश्चन से। तो हमारा ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश जनजाति शोध एवं विकास संस्थाएं कहाँ स्थित हैं। बात करें अगर हम मध्य प्रदेश जनजाति शोध एवं विकास संस्थाओं की, तो ये मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में स्थित हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करें कि विश्व का प्रथम भीली सामुदायिक रेडियो केंद्र प्रदेश के किस जिले में स्थापित किया गया है। अगर हम बात करें प्रथम भीली सामुदायिक रेडियो केंद्र की, तो यह प्रदेश के अलीराजपुर में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन की कि जनजातीय अनुसंधान एवं विकास संस्थान मध्य प्रदेश में किस स्थान पर स्थापित किया गया है। तो ये है मध्य प्रदेश के भोपाल में जनजातीय अनुसंधान एवं विकास संस्थान स्थापित किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में जनजाति संग्रहालय स्थित है। तो अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की, तो भोपाल में जनजातीय संग्रहालय स्थित है। तो ये इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन, यहाँ पर इस टाइप से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं और प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर से ये कलेक्शन लिया गया है, तो ये क्वेश्चन और भी इम्पोर्टेंट होते हैं आपके लिए। बात करेंगे यहाँ पर ट्वेंटी फिफ्थ यानी पच्चीस नंबर क्वेश्चन की कि निम्नलिखित में मूर्ति कला का प्रसिद्ध स्थान फड़के स्टूडियो कहाँ स्थित है। तो ये है मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि भोपाल में स्थित जनजातीय अनुसंधान और विकास संस्थान का प्रमुख उद्देश्य क्या है। बात करें अगर हम तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा।
सफलता की नींव है माता पिता का आशीर्वाद और सफलता की सीढ़ी परीक्षा द सक्सेस ऐप।
जनजातीय संस्कृति एवं समस्याओं के विषय में शोध सर्वे तथा विश्लेषण करना, ये जो है ये प्रमुख कार्य है जनजातीय अनुसंधान एवं विकास संस्थान का। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा। ये क्या करता है तो जनजाति संस्कृति एवं समस्याओं के विषय में शोध सर्वे तथा विश्लेषण करता है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन था कि बैतूल में स्थापित कार्बन अनुमापन केंद्र देश का कौन से नंबर का केंद्र है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, चौथा।
बैतूल में स्थापित कार्बन अनुमापन केंद्र देश का चौथे नंबर का केंद्र है, जो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के बैतूल में स्थापित कार्बन अनुमापन केंद्र। ये आपको याद रखना है कि कार्बन अनुमापन केंद्र कहाँ है मध्य प्रदेश में, तो बैतूल जिले में, और ये देश का जो है चौथे नंबर का अनुमापन केंद्र है। बात करेंगे हम यहाँ पर ट्वेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन की, Indian Institute of Forest Management कहाँ स्थापित है? बात करें Indian Institute of Forest Management की तो ये मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि आपदा प्रबंधन संस्थान मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? बात करें अगर तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा, भोपाल। आपदा प्रबंधन संस्थान मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में भारतीय पर्यटन एवं यात्रा प्रबंधन संस्थान स्थित है? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, ग्वालियर। मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में भारतीय पर्यटन एवं यात्रा अनुसंधान प्रबंधन संस्थान स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की, संजीवनी संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बात करें अगर तो मध्य प्रदेश के भोपाल में संजीवनी संस्थान का मुख्यालय स्थित है। बात करेंगे आगे हम कि मध्य प्रदेश का एपको संगठन किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा, पर्यावरण। मध्य प्रदेश का एपको संगठन पर्यावरण क्षेत्र से संबंधित है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है कि जो एपको संगठन है वो किस क्षेत्र से संबंधित है, तो पर्यावरण से संबंधित है एपको संगठन। इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड निम्न में से कौन से नगर में स्थित है? बात करें मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड की तो यह मध्य प्रदेश के भोपाल जिले में स्थित है। बात करेंगे आगे हम थर्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन की कि मध्य प्रदेश में ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा, जबलपुर। मध्य प्रदेश के जबलपुर में ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है। जितने भी इंस्टीट्यूट मध्य प्रदेश में हैं, अनुसंधान केंद्र और संस्थाएं, सभी के नाम और स्थान आपको याद रखना है और शॉर्ट फॉर्म, फुल फॉर्म वगैरह अगर हैं तो वो भी आपको याद रखना है। इसी टाइप से क्वेश्चन जो है आपके पूछे जाते हैं मध्य प्रदेश के सभी एग्जाम्स में, MPPSC वगैरह और जो टेंथ ट्वेल्थ लेवल के MP POLICE वगैरह, MPSI और भी जितने एग्ज़ाम हैं जैसे पटवारी एग्ज़ाम है, सभी में ये क्वेश्चन आते हैं। और जो आपके एंट्रेंस टेस्ट वगैरह भी होते हैं जिसमें जैसे A N M, T S T वगैरह का होता है, आपका दहेज वगैरह का होता है, तो इनमें भी आपके जो है कुछ पोर्शन एमपी करंट अफेयर या MP GK वगैरह का आता है तो उसमें भी इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट कि मध्य प्रदेश पारिस्थितिकी पर्यटन विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? बात करें अगर तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर होगा। वर्ष 2005 में मध्य प्रदेश पारिस्थितिकी पर्यटन विकास बोर्ड की स्थापना की गई थी। तो ये आपको याद रखना है कब, वर्ष 2005 में। बात करेंगे आगे हम यहाँ पर थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन की कि महात्मा गांधी राज्य ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा, जबलपुर। मध्य प्रदेश के जबलपुर में महात्मा गांधी राज्य स्तरीय राज्य ग्रामीण विकास संस्थान स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण विकास संस्थान को स्वायत्तशासी कब बनाया गया? बात करें तो उन्नीस सौ छियानवे में मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण विकास संस्थान को स्वायत्तशासी बनाया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि पंचायत राज संस्था के नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों को किस संस्था के निर्देशन एवं मार्गदर्शन में प्रशिक्षित किया जाता है? बात करें अगर तो पंचायत राज संस्थान के नव निर्वाचित प्रतिनिधियों को option number A Mahatma Gandhi राज्य ग्रामीण विकास संस्थान के निर्देशन एवं मार्गदर्शन में प्रशिक्षित किया जाता है। तो ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पर है थर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन, Madhya Pradesh में ग्रामीण प्रबंधन स्कूल कहाँ स्थित है? बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर होगा, रतलाम। मध्य प्रदेश के रतलाम में ग्रामीण प्रबंधन स्कूल संस्थान स्थित है। तो ये भी आपको याद रखना है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। बात करेंगे आगे फोर्टी नंबर यानी लास्ट हमारा जो क्वेश्चन है मध्य प्रदेश प्रमुख संस्थाएं एवं अनुसंधान केंद्र से, तो इसका लास्ट क्वेश्चन है कि संजय गांधी युवा नेतृत्व एवं ग्रामीण विकास प्रशिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है पचमढ़ी में। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो इस टाइप से जितने भी हमारे ये क्वेश्चन थे आपके MPGK के मध्य प्रदेश के प्रमुख अनुसंधान एवं विकास केंद्र से, तो ये आपके पूरे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक लेकर आएंगे। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.